नमस्कार, एमपी लाइव में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकिता और आइए अब खबरें देखते हैं विस्तार से। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव की अध्यक्षता में व्यय निगरानी के नोडल अधिकारियों की बैठक हुई। बैठक में राव ने निर्देशित किया कि हेलीकॉप्टर और हवाई जहाज से आने वाले यात्रियों और सामान की सघन जांच की जाए। जांच के दौरान वीडियोग्राफी आवश्यक रूप से कराई जाए। कांताराव ने नोडल अधिकारियों से कहा है कि रेलवे स्टेशनों पर समन्वय बनाकर रेलवे चेकिंग अभियान चलाएं। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी वीएल कांताराव ने बताया है कि आदर्श आचरण संहिता लगने के बाद 6 अक्टूबर से 9 नवंबर 2018 तक प्रदेश में कानून और सुरक्षा व्यवस्था के अंतर्गत चौंतीस हजार छह सौ अठारह गैर जमानती वारंट तामील करवाए गए हैं। इसी दौरान तीन हजार तीन सौ सैंतालीस अवैध हथियार जब्त किए गए हैं और दो लाख अट्ठावन हजार चवालीस शस्त्र थानों में जमा कराए गए हैं। संपत्ति विरूपण के अंतर्गत सोलह लाख निन्यानवे हजार छह सौ ग्यारह प्रकरण पंजीबद्ध किए गए हैं। विधानसभा चुनाव 2018 की अधिसूचना जारी होने के बाद 2 नवंबर से नामांकन की अंतिम तिथि 9 नवंबर तक कुल चार हजार एक सौ सत्तावन नामांकन पत्र जमा कराए गए हैं। नामांकन पत्र जमा करने वालों में पुरुष तीन हजार सात सौ सड़सठ, महिला तीन सौ पिचासी और अन्य पांच शामिल है। सबसे अधिक नामांकन पत्र रीवा में दो सौ चौदह और सबसे कम नामांकन पत्र उमरिया और अलीराजपुर में इक्कीस इक्कीस नामांकन पत्र जमा कराए गए हैं। भोपाल कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर सुदाम खाड़े ने बताया कि स्टार प्रचारकों के साथ मंच वाहन प्रचार सामग्री साझा करने पर हुए व्यय को अनुपातिक आधार पर अभ्यर्थियों के खाते में साझा किया जाने के निर्वाचन आयोग द्वारा दिशा निर्देश हैं। आगामी दिवसों में स्टार प्रचारकों द्वारा राजनीतिक प्रचार गतिविधियों में आ रही सघनता का संज्ञान लेते हुए डॉक्टर खाड़े ने निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों द्वारा जिले में स्टार प्रचारकों की रैली में जुलूस, आम सभा में मंच साझा करने, स्टार प्रचारकों द्वारा मंच से अभ्यर्थियों के नाम घोषणा, उनके पक्ष में प्रचार पोस्टर बैनर साझा करने की जानकारी और निर्वाचन व्यय अनुवीक्षण से संबंधित सूचनाओं का आदान प्रदान करने के लिए कहा है, ताकि जिला अंतर्गत निर्वाचन लड़ने वाले अभ्यर्थियों के निर्वाचन व्यय में उक्त खर्च नियमानुसार जोड़े जा सकें। विधानसभा निर्वाचन 2018 की तैयारियों पर आज भोपाल कलेक्टर कार्यालय सभा कक्ष में जिले की सातों विधानसभाओं के सामान्य प्रेक्षक और पुलिस प्रेक्षक के साथ निर्वाचन गतिविधियों की जानकारी हेतु महत्वपूर्ण बैठक का आयोजन कलेक्टर और जिला निर्वाचन अधिकारी डॉक्टर सुदाम खाड़े की अध्यक्षता में हुआ। बैठक में जिला निर्वाचन अधिकारी ने जिले की सातों विधानसभाओं की संपूर्ण जानकारी प्रदान करते हुए भारत निर्वाचन आयोग के दिशा निर्देशों के अनुरूप की गई तैयारियों से अवगत कराया। डीआईजी धर्मेंद्र चौधरी ने शांतिपूर्ण निर्वाचन की सुनिश्चितता के लिए की गई कार्यवाहियों से अवगत कराया। फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। आप बने रहिए EMSTV के साथ। नमस्कार।